सादू इंप्लिमेंट संग्रिया के आपने इनके वैसे पहले भी कल्टिवेटर देख्या यह नहीं निया मॉडल निकार रहे हैं आपको उसके बारे में सारा बता रहे हैं रभी तक जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया नए-पडेट के लिए नए-एंप्लीमेंट के लिए नए-एक्नोलीजी के लिए तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें पास में दीगी घंटी इसको बैल आइकन को दबा लें नए-ने अपडेट के लिए तो अपने बात करते हैं आज कल्टिवेटर की पहले इस म तो हमने कास्टमर की दिमांड पे ये थी टाइन कडिवेटर त्यार की आप देख सकते हो इसमें इस में टाइन सिति एए एक ये क debut मेद बनाई गई है ये प्लाज्मा ताटी से दवारा कट। में बनाई इसकी शेप आप देख सकते हो यह CNC से कटिंग करके बुनाई है फीचिर इसके अंदर वही है सेम आगे वाला बोल्ट जो है 14 नंबर का पीछे वाला बोल्ट इसका 31 नंबर का है आगे वाला बोल्ट सेफटी बोल्ट कहीं आपका तने में जड में आपका हल अड़ जाए तो य अगे से यह देगा यह रूट यह मैं है इसको आप सिट इसको हुआ जयंसे में सिथे हडाघ लेने हैं तो आःएव हुमारे सो बसी एफू़ निया लांच कर दी है इसको आप सिधी टाइन में अगर चाहो तो सिधी टाइन में भी मिल सकते हैं आपको वेट की बाग करें वेट इसके अंदर दो कोटल अस्ती किलोग वेट है पाला जो पूरा श्पैसल आज वाला लगा हुआ है क्वालटी आप इनकी देख सेक्टे हो कि बाकी पिछे उन्होंने हुक लगाई है को ट्रॉली वगारा यह कुई तविया यह सोगा वगारा जोड़ना हो इसके काम देता है साइड पर पाइप रुगादी उठाकर डालने के लिए सारा सी एंसी लेजर से कटिंग होके त्यार हुआ हुआ है आप देखी रहे हैं इसक और तो प्राइस इसका 20,000 से स्टार्ट हो जाता है और 24-25,000 तक आपके जितना मर्जी ले लो तो इसके आपको पता ही हमारे मोडल 3-4 आते हैं जिसमें कम वाले में यह फ्रेम एंगल का जाता है फिर उपर वाला फ्रेम वह सी एंसी से कटिंग आ जाता है जैसे कि यह फिर स और कमेंट करके हमें जरूर बताएं और कोई भी अगर आपको कोई लगे तो आप कमेंटर में हमारे को जरूर बताएं अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नए नए अपडेट के लिए थैंक्यू